नमस्कार दोस्तों, अभिषेक तिवारी स्वागत है, जय श्री राम।
जय श्री राम।
बिहार पे चर्चा जो है वो अब बिहार की चर्चा नहीं है आज, ये तो देश की चर्चा है। और इंडियन एक्सप्रेस ने जो दो तीन दिन पहले भी स्टोरी छापी है बिहार को लेकर, उसे जिस जो लेकर हंगामा मचा है वो तो अद्भुत है, गजब का हंगामा हुआ है। मैं जो दर्शक इस बारे में नहीं जानते हैं, अभिषेक जी मैं जरा दो मिनट में उन्हें बता दूं इसके बारे में।
जी। जी जी जी।
Bihar में जो जनता दल यूनाइटेड है उसके जो एक सांसद हैं, उन सांसद का जो जहानाबाद के सांसद हैं चंद्रेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी, उनका ये मामला है कि इसमें सांसद के बेटे को अदालत की चेतावनी के बावजूद 1600 करोड़ रुपए का एम्बुलेंस का ठेका सरकार द्वारा दिया गया है। और इसमें जो रिपोर्ट छपी है उसके मुताबिक बिहार की महागठबंधन सरकार ने राज्य में आपात एम्बुलेंस चलाने का अगले पांच साल के लिए जो ठेका दिया है वो ऐसी कंपनी को दिया है जिस पर कई सवाल उठते रहे हैं। अखबार की रिपोर्ट में यह कहा गया है कि पांच साल के लिए इस ठेके का नवीनीकरण करने के लिए पटना हाईकोर्ट की टिप्पणी को भी नजरअंदाज किया गया और ऑडिट में सामने आई कई अनियमितताओं को भी नजरअंदाज किया गया। 31 मई को बिहार ने राज्य में 102 इमरजेंसी सेवा के तहत चलने वाली 2125 एम्बुलेंस का चलाने का ठेका पशुपतिनाथ डिस्ट्रीब्यूटर्स प्राइवेट लिमिटेड, जिसको पीडीपीएल कहा जाता है, उसको दिया है और ये ठेका 1600 करोड़ रुपए का है। इसमें जो एम्बुलेंस है वो गर्भवती महिलाओं, बीमार लोगों, नवजात बच्चों को अस्पताल पहुंचाती है और मरीजों से कोई फीस नहीं ली जाती। इस ठेके के लिए 5 अप्रैल 2022 को प्रस्ताव के लिए अनुरोध जारी किया गया था और इंडियन एक्सप्रेस ने जो अपने दस्तावेज छापे हैं उसमें यह दावा किया है कि नियमों को बदला गया और आपत्तियों को नजरअंदाज किया गया। पीडीपीएल के निदेशक सांसद के बेटे सुनील कुमार हैं, सुनील कुमार की पत्नी नेहा रानी भी इसकी डायरेक्टर हैं और सांसद साहब के जो पत्नी है मोनालिसा और उनके जो साले हैं योगेंद्र प्रसाद निराला, वो भी कंपनी के डायरेक्टर हैं। हालांकि अखबार ने जो इसके डायरेक्टर्स हैं उनका कोई कमेंट इसमें अभी नहीं छापा है और ये जो ठेका है पीडीपीएल को दूसरी बार मिला है। इसमें सबसे खास बात यह है कि जब ये पहले ठेका मिला था और दोबारा ये प्रक्रिया शुरू होने वाली थी पिछले साल, तो उस समय BJP की और इनकी मिलीजुली सरकार थी और RJD विपक्ष में थी। RJD के कुछ विधायकों ने शिकायत की थी, उस समय के जो स्वास्थ्य मंत्री थे BJP की सरकार के, वो उनसे मिले थे और उन्होंने कहा था कि साहब इसमें अनियमितताएं हो रही है। मंगल पांडे उस समय मेरे ख्याल में स्वास्थ्य मंत्री थे और बाद में बाद में ये हुआ कि वो RJD के ही साथ मिलकर इनकी सरकार बन गई, तो अब RJD वाले की जो आपत्ति है उसका तो कोई मतलब ही नहीं रह गया।
हाँ, मंगल पांडे थे, मंगल पांडे।
तो ये जो अपने लोगों को उपकृत करने के लिए नियमों में बदलने का जो नीतीश कुमार का नया चलन है, पहले आनंद मोहन को छुड़वा लेना, नियम बदलकर उन्हें सोलह सौ करोड़ का ठेका दिलवा देना, तो क्या अभिषेक जी इसको भी उसी क्रम में देखा जाए?
उस क्रम में देखा जाए, लेकिन इसमें एक चीज और आप पॉइंट मिस कर गए हैं शायद। इंडियन एक्सप्रेस ने कहा कि सरकार ने यह भी कहा कि हम भविष्य में इसको तीन साल के लिए एक्सटेंड कर सकते हैं, यानी पांच तीन आठ साल।
हम्म।
अब पहले हाई कोर्ट की टिप्पणी के बारे में बात कर ले। हाई कोर्ट ने पहले ही कहा था इस कंपनी को दोबारा ये करने से पहले आ, जो है फेयर बिडिंग करा ली जाए सबके साथ और फेयर बिडिंग के बाद किसी को दी जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आ, मैं आपको बताऊं, इस स्टोरी लाइन में एक पेच है सर।
अच्छा।
ये चंद्रवंशी जी जो है जहानाबाद के सांसद हैं।
हम्म।
अब मैं बताऊं कि जहानाबाद डेमोग्राफी के अनुसार यादव और भूमिहार बहुल क्षेत्र है और यहां से परंपरागत रूप से यादव या भूमिहार की ही सीट है। लेकिन जब BJP के साथ अलायंस हुआ तो चंद्रवंशी जी को एकदम हवाई जहाज से जहानाबाद में नीतीश कुमार की मर्जी से उतारा गया और सत्ता के गलियारों में चर्चा थी कि जदयू को इस टिकट के लिए अच्छा खासा चंद्रवंशी जी ने पैसा स्पॉन्सर किया, जिसका इनाम उनको जहानाबाद मिला।
तो चंद्रवंशी जी की बैकग्राउंड क्या है वैसे?
तब आप समझिए कि माल
ये क्या थे पहले, क्या इनका कोई बिजनेस है, कारोबारी है, क्या है?
इन, इन इनका इन, इनका बिजनेस जो है इनके सारा बेटा और वाइफ इन सबके ही नाम पे है और, और इसी प्रकार के सरकारी ठेके जो है इनको मिलते रहते हैं।
हाँ। अच्छा, ये बाईकास्ट क्या है?
ये बाईकास्ट जर सर, सर शायद कुर्मी है, I am not sure, I am not sure, I am not sure, लेकिन शायद कुर्मी है।
अच्छा अच्छा। ठाकुर तो ठाकुर तो ठाकुर तो नहीं है?
मैं नहीं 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 है, नहीं नहीं नहीं।
हम्म, अच्छा
मैं ये भी बताऊं कि ये चुनाव सर सिर्फ 900 वोट से जीते थे और इनके खिलाफ RJD के दो कैंडिडेट खड़े थे।
अच्छा। <laughs>
अब आप पूछिएगा सर RJD के दो कैंडिडेट, बिल्कुल ठीक, एक तेजस्वी यादव समर्थक कैंडिडेट खड़े थे सुरेंद्र यादव, हाँ, और एक तेज प्रताप यादव, जिन्होंने 9000 वोट काटे थे।
हाँ, एक तेज प्रताप। हाँ, मुझे पता हाँ, वो उसके लिए तो कहा जाता है कि तेज प्रताप ने हरवा दिया था। हम्म, सही बात।
हाँ, तो खैर जीत गए, गिरते पड़ते जीत गए। अब जो इनको मिला है, अब आप बेशर्मी देखिए, सारे नियम कानून जो हाई कोर्ट ने मानक तय किए थे उन सभी मानकों को हटा दिए ना। पूरी डिटेल इंडियन एक्सप्रेस में रिपोर्ट छपी है, लेकिन उस पर नहीं जाएंगे।
उसमें यह भी कहा गया कि पहले तो जो बेटर कंपनी थी उसको दिया जाना था, फिर बाद में इन्होंने उसमें संशोधन करवाया कि जो सबसे कम पैसा दांव पे लगाएगा उसे मिलेगा ठेका।
उन मानक
और साथ ही इसमें जो RJD के एमएलए ने उसमें शिकायत की थी मंगल पांडे से, उसमें यह कहा था कि साहब इन्हें तो ठेके की जानकारी पहले ही बता दी कि इतना मिनिमम पे लगा दो तुम्हें मिल जाएगा ठेका।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली आज जो है ललन सिंह का बयान इस मुद्दे पे आया है कि ये एल वन में सबसे ऊपर थे, यानी लीस्ट बीडिंग में सबसे ऊपर थे। अब सैया भय कोतवाल तो डर का है कि आप अगर हर सर कोई बीडिंग निकालेंगे तो वो तो ऑब्वियस सी बात है अभिषेक तिवारी को उसका ठेका मिलेगा। मान लीजिए हर सर तीन चैनल में से एक कंटेंट क्रिएटर ढूंढ रहे हैं तो बिडिंग हो जाए और फेयर बिडिंग में तो मुझे ही मिलेगा।
सही बात।
मैं मैं उदाहरण मात्र दे रहा हूं कि कहने का मतलब सैया भय कोतवाल तो डर का है का, ट्रांसपेरेंट बिडिंग भी नहीं।
हम्म।
और ये तो अब इसको समझिए कुछ इस प्रकार से कि जो पूरे तेईस तारीख को मीटिंग के पहले हम बात कर रहे हैं, अब थोड़ा सा हम लोग इस मुद्दे में गंभीर हो जाते हैं। सोलह सौ करोड़ का जदयू का ये स्कैम सामने आ रहा है। RJD पहले से स्कैम के लिस्ट में, उसके बारे में तो बात करना भी स्कैम को दिया दिखाने के बराबर होगा। के कविता भी आ गई हैं, अरविंद केजरीवाल भी आ रहे हैं, स्टालिन भी आ रहे हैं, ममता बनर्जी। मुझे आपके दर्शक एक उस पार्टी का नाम बता दे जिसके ऊपर गंभीर रूप से घोटाले के इल्जाम ना हो। तो क्या ये भारत जोड़ो या भारत बचाओ हो रहा है या अपनी अपनी प्राइवेट लिमिटेड पार्टी बचाओ क्या एक मीटिंग हो रहा है तेईस तारीख को कि मोदी हमको करप्शन नहीं करने दे?
क्या घोटाला छिपाओ आंदोलन चल रहा है? <laughs>
हाँ, मतलब मत, मतलब यही है ना कि ये नरेंद्र मोदी के रहते हम घोटाला नहीं कर पाएंगे, तो मोदी हटाना आवश्यक है।
हम्म। हम्म।
सर इस घोटाले में देखिए सबसे जो दुखद पहलू है, जिस प्रकार से आज सुबह से जब हम अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो सुबह मैं जदयू के ऑफिस से दो बार आ चुका हूं इस सब मुद्दे पे बात करके।
हम्म।
जिस बेशर्मी के साथ नीतीश कुमार के साथ आ, उनके पार्टी के लोग ललन सिंह से लेकर के सारे प्रवक्ता खड़े हैं, और RJD जिस बेशर्मी के साथ जिन जिन विधायकों ने कंप्लेन किया था वही विधायक अब फिर से चंद्रवंशी के साथ और नीतीश कुमार के साथ खड़े हैं। ये बताता है सर कि बिहार की राजनीति सर, स्पेशली बिहार की राजनीति में, मैं Bihar स्टेट से हूं, मुझे बहुत दुख होता है अपने स्टेट की ये हालत देख करके। राजनीति जो है शायद मतलब इतिहास के पन्नों में लिखी जाएगी कि दो करप्ट पार्टियां मिल करके कह रहे हैं कि ये BJP वाले झूठ बोल रहे हैं, हम तो भाई कुछ कर ही नहीं रहे। जैसे लेकिन लास्ट टाइम भी मैंने बोला था, सारा खेल अब चुनावी हो चुका है, चुनाव के लिए पैसे इकट्ठे करने का काम हो रहा है। मैंने बताया था आप ही के चैनल पे सर, मैं उससे बड़ा परेशान हूं, मुझे खुद नितिन गडकरी उत्तर नहीं दे रहे। कोइलवर नाम का एक पुल है सर, उस पुल पे सर दो घंटे का ढाई घंटे का मिनिमम ट्रैफिक जाम है, और ट्रैफिक जाम से किसी तरह से निकलो तो कहते हैं टोल दो, और उस टोल वाले जो है रोडवेज पे दोनों तरफ लाखों ट्रक खड़े हैं बालू के लदे हुए। न पुलिस को पता है कुछ, न पुलिस कर रही है न कुछ सरकार कर रही है, और रोज हजारों हजार गाड़ियां इस रंगदारी टैक्स को देने पे मजबूर है। मैं खुद उसका भुक्तभोगी हूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है मैं Bihar में रहूं तो कैसे रहूं। दबाव का एक अलग है, आप देखिए सर, इस खबर को इंडियन एक्सप्रेस ने बताया। एक दिन पहले मैंने अपने चैनल पे भी बात की है, इस पे सोलो लाइव किया था।
हम्म।
अब हम आपके चैनल पे इस मुद्दे पे अलग ढंग से बात कर रहे हैं। लेकिन बिहार में घटना हुई है तो बिहार के डिजिटल पत्रकारों को और बिहार के बड़े-बड़े अखबारों को इस पे सवाल पूछना चाहिए था, पूछना चाहिए था ना।
हम्म। हाँ हाँ बिल्कुल।
लेकिन मनीष, लेकिन मनीष कश्यप को जेल भेजने के बाद कोई डिजिटल पत्रकार हिम्मत नहीं कर पा रहा है कि इनसे इस बड़े घोटाले के बारे में पूछे।
तो वहाँ क्या जो हिंदी पेपर लोग वहाँ के पेपर हैं बिहार के, उन्होंने अब, अब तो दो दिन हो गया पुराना मामला ये, कल या परसों छपी थी रिपोर्ट, तो, तो ये क्या कोई आज के अखबार में भी कोई इस पर फीडबैक या कोई साइड स्टोरी या कवर अप स्टोरी नहीं छपी है इस पे कोई?
इकलौता कोई स्टोरी नहीं छपी है, सिर्फ प्रवक्ताओं के बयान छपे हैं।
अच्छा,
रविशंकर प्रसाद ने क्या कहा और ठीक उसके बगल में उसके डिफेंस में ललन सिंह ने क्या कहा या राजीव ने क्या कहा, यही सारी चीजें छपी है।
असल में मीडिया वालों की एक बात मैं बता दूं, क्योंकि मैं मीडिया पर्सन हूं इतने लंबे समय से, मीडिया पर्सन में जेलेसी की भाव होती है। जागरण है, भास्कर है, अमर उजाला है, हिंदुस्तान है, जो भी बिहार के पॉपुलर हिंदी मीडिया है खासतौर से, उन सबको ये लग रहा है कि ये साहब इंडियन एक्सप्रेस ने खबर ब्रेक की है, और आपको पता ही है कि इस तरह की खबरें ब्रेक होती नहीं है, ये कराई जाती हैं। हो सकता है कि वो RJD जी को तीन एमएलए जो थे जिन्होंने शिकायत की थी, उन्होंने ही चुपके से ये डिटेल दे दी हो कि साहब इस पे काम करो, ये बहुत बड़ा घोटाला हो रहा है यहाँ पे।
हम्म।
तो मुझे तो यही लग रहा है कि जिसमें कहते हैं ना घर का बेदी लंका ढाए, मुझे लग रहा है कहीं अंदर खाने जो है ये RJD वाले तो इनके खिलाफ नहीं होंगे कि साहब इस जेडीयू को एक्सपोज करो।
नहीं, अब मजबूरी है ना सर। अब मैं, मैंने आपको पिछले भी एक बार शो में कहा था कि जैसे पिछली बार लोकसभा में गोपालगंज और सिवान की सीटें जदयू को दे दी गई थी लोकसभा की, इस बार तो BJP वो चलेगी उस पे, और ये दोनों वो श्योर शॉट सीटें हैं जहां पे BJP मान के चल रही है कि ये दोनों सीट तो हम किसी भी हालत में जीतेंगे।
हम्म। हम्म।
ये दोनों सीट हो गई, मुजफ्फरपुर हो गई, वैशाली हो गए, आरा हो, हो गया, हाजीपुर हो गया। तो जो भगदड़ है वो RJD में भी है, दोनों तरफ है।
हम्म।
रिसेंटली चूंकि हम बिहार पे बात कर रहे हैं, अद्भुत चीज हुई है। आपके चैनल पे पहली वो मैंने अपने चैनल पे भी ये बात नहीं बताई थी। साधु यादव का तो आप नाम जानते हैं सर।
हम्म, हम्म।
साधु यादव लालू यादव के साले हैं और RJD और जदयू पे उन्होंने क्या गजब का हमला बोला है।
अरे
बोला है सारे क्रिमिनलों को जदयू और RJD मिलके शील्ड कर रहे हैं, हमको खाली बदनाम किया है। और जितने उनके एमएलए हैं, चाहे वो दानापुर के रीतलाल यादव हो या सुरेंद्र यादव हो या अलग-अलग बालू माफिया, उन सबको नाम ले लेकर के, उन सबका नाम ले लेके बोला ये सारे लोग जो हैं इस बिहार के सुरक्षा व्यवस्था को चौपट करने के जिम्मेदार हैं। और कमाल की बात,
क्यों ऐसा क्यों कर रहे हैं साधु यादव, क्या हो गया उन्हें?
नहीं, साधु यादव तो पिछले पांच साल से RJD पे हमले कर रहे हैं, लेकिन क्या है कि BJP भी उनको सपोर्ट नहीं कर सकती क्योंकि उनका इमेज इतना खराब है। लेकिन जी आप कुछ कह रहे थे?
नहीं नहीं नहीं, कुछ नहीं, आप कंटिन्यू।
मैं ये कह रहा था कि बी, BJP चूंकि साधु यादव का इमेज ऐसा रहा है, जब वो सत्ता में रहे थे RJD के साथ, वो जब एमपी थे वगैरह, तो उनका इमेज ऐसा रहा है कि BJP नहीं जोड़ना चाहती ऐसे लोगों की उनके दामन पे दाग लगे। लेकिन समय की मांग ये है, अगर आप चाणक्य नीति से चलते हैं तो आप इनको निर्दलीय स्पॉन्सर कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन ऐसे लोग ही राजद की गुंडई का काट है, क्योंकि जिस प्रकार से पत्रकारों के खिलाफ एक Bihar में मैं डर का माहौल सेंस कर रहा हूं, ये मुझे नब्बे का दशक याद दिला रहा है। कोई पत्रकार जदयू या RJD के विधायक और सांसदों के द्वारा किए जा रहे Bihar में उत्पात पे बोलने को तैयार नहीं है सर। ये मतलब एकदम से एक अजब सा माहौल, जैसे जब हम सत्ता के, जिसको कहते हैं ना सत्ता के गलियारे, तीनों ऑफिस जो है BJP का, RJD का और जदयू का, ये एक किलोमीटर के, इनफैक्ट पांच सौ मीटर के रेडियस में तीनों ऑफिस। तो वहां पे चाय पीने वगैरह जाते हैं तो सब नेता ही नेता बैठे होते हैं। तो बातचीत जब होती है तो उनसे हम कहते हैं कि भाई क्यों नहीं बोल पा रहे हैं पत्रकार, सब एक ही बात करें, आप मनीष कश्यप को फंसा दिए ना, उसके बाद से जितना यूट्यूबर है वो सब, और फेसबुक तो डर ही गया, अब बाकी तो प्रचार नहीं मिलेगा, एड नहीं मिलेगा, तो वो सब ऐसे डरा हुआ है। इसी वजह से सर इस घटना को जो है इंडियन एक्सप्रेस ने ब्रेक किया, उनको साधुवाद है कि कम से कम अंग्रेजी न्यूज़पेपर नहीं सही ब्रेक करने की हिम्मत तो की है। अब देखिए अब क्या होता है इस मामले में आगे। अब लेकिन सरकार तो फिलहाल पिछले कई दिनों से तेईस तारीख के को लेकर के चर्चा में है। और कमाल देखिए, अब आज हम और आप बैठे हैं, अरविंद केजरीवाल और कांग्रेस के बीच भी तनातनी एकदम जबरदस्त चल रही है। पता नहीं आपने उस पर शो, शो किया या नहीं।
मैंने किया है उस पर, वो जो राजस्थान में केजरीवाल ने जो बोला है, गहलोत को गालियां दी है वहां जाके, मैंने उस पर कल रात LIVE किया था उस पर। तो अब इस ये जो ये जो घटनाक्रम हुआ है, इस पे एक बात और भी है कि इंडियन एक्सप्रेस ने ये भी कहा है कि ना तो कंपनी के डायरेक्टर जो भी चंद्रिका के, इनके जो क्या नाम है, चंद्रवंशी, चंद्रेश्वर प्रसाद, इनके किसी कंपनी के डायरेक्टर ने कोई बयान दिया है, ना किसी की तरफ से कोई खंडन आया है।
अच्छा अच्छा,
तो इसका मतलब रिपोर्ट तो बिल्कुल सही है।
अब मुझे पता नहीं कि वहां पे बयान, मुझे ये नहीं पता कि वहां पे जेडीयू के जो प्रवक्ता हैं या जेडीयू के नेताओं ने क्या बयान दिया या नीतीश की इस पे कोई क्या प्रतिक्रिया आई है, ये कुछ आई हो तो जरूर।
हाँ हाँ, नीतीश ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है।
अच्छा।
आ, सबसे पहले ललन सिंह और बाकी जो प्रवक्ता हैं उन्होंने बयान दिया है कि ये फेयर बीडिंग हुई है, इस बीडिंग में लीस्ट बीडर जो है, जो सबसे कम वैल्यू का बीड किया था वो चंद्रेश्वर जी की जो है बेटे की कंपनी का है और इसी वजह से उसको दिया गया है।
हम्म। हम्म।
इसमें एकदम सब कुछ फेयर हुआ है, कोई नियम फेरबदल।
भाजपा, भाजपा का क्या कहना है, रविशंकर प्रसाद ने क्या कहा इस पे?
रविशंकर प्रसाद जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आ, कल ही प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था और उस पर कहा था कि जितने भी कोर्ट के आदेश थे उन आदेशों को बदल दिया गया, क्योंकि ठीक है सरकार के पास क्या है, वो पावर भी है।
हम्म। हम्म।
जैसे कि अब आपने सरकार जो है वो बदल देती है कि पहले कहा था कि सबसे अच्छी और बेटर क्वालिटी वाले को रखना है, तो उन्होंने कहा हमको बेटर क्वालिटी से मतलब नहीं है, जो सबसे कम दाम बोलेगा उसको दे, हाँ जो सबसे सस्ते में आएगा, क्वालिटी जो है भाड़ में।
हाँ। सबसे सस्ते में आ जाए जो। हम्म। हम्म।
तो अब अब सरकार तो नियम बदल ही सकती है ना।
हम्म।
तो उन्होंने वही पॉइंट्स गिनवाए कि हाई कोर्ट ने जितने पॉइंट्स कहे थे उन सब पॉइंट्स को इन्होंने बदल के सिर्फ एकमात्र पॉइंट रखा सुप्रीम जो है कि जो सबसे कम बोली लगाएगा उसको ये मिल जाएगा। और आपको पता ही है कि जब टिकट खरीद बिक्री हो तो भाई उसको कम से कम टिकट दिए, वो जीता है सांसद तो पैसे।
देखिए इस, इसमें इस, इस, इस क्लॉज के जुड़ने के बाद सब कितनी चीजें आसान हो जाती है। अगर आप बेटर क्वालिटी की बात करेंगे तो उसके बाद तो उसमें तो बहुत तरह के मानदंड है। जैसे कि उसमें एक मानदंड ये था कि जिसके पास 500 की, पा-, 50 लोगों की कैपेसिटी वाला कॉल सेंटर हो, कई चीजें थी उसमें।
ऑक्सीजन नहीं नहीं ऑक्सीजन सिलेंडर था आ,
नहीं, ऐसा भी था कि पा-, 50 लोगों का एक, अ, सेंट्रलाइज एक कॉल सेंटर हो जहां पे इसका कॉल, अ, अटेंड की जाती थी। तो उन सब चीजों में तो क्वालिटी में तो हर एक का मीट आउट करना मुश्किल है।
जी जी जी
पता लगा बॉम्बे की कोई बड़ी कंपनी है वो 1000 लोगों का भी उपलब्ध करा सकती है उसके लिए, तो वहां संभव नहीं था।
सर तीन चार तीन चार पॉइंट मैं बता देता हूँ।
लेकिन यहाँ पे तो कम पैसे वाले में तो सिर्फ इतना करना था कि सोलह सौ, सोलह सौ करोड़ का है तो बस 1601 करोड़ लिख देना था, या प-, या पंद्रह, पंद्रह सौ निन्यानवे करोड़ लिख देना था, बस इतना कर दो।
निन्यानवे
<laughs>
एग्जैक्टली एग्जैक्टली उसमें ये था कि कॉल सेंटर होना चाहिए।
हाँ।
तो Bihar में तो वैसे ही एंबुलेंस पे कॉल सेंटर, आपको भी पता है स्थिति क्या है, वो तो दिल्ली की भी स्थिति अच्छे से पता है, लेकिन दिल्ली तो फिर भी बेटर है, कम से कम पैनिक बटन तो, लेकिन सिमिलर टाइप का है, जैसे पैनिक बटन के बजाय यहाँ पे एंबुलेंस का ही उठा लिया, गाड़ी चलाने में ही सिंपल सिंपल घोटाला है, मैं समझा देता हूँ।
हम्म। हाँ।
ऑक्सीजन सिलेंडर का था कि एंबुलेंस में ऑक्सीजन सिलेंडर और इसकी संख्या जो है वो ये होनी चाहिए।
हम्म।
दूसरा, एंबुलेंस जो है एयर बैग वाली क्वालिटी के होने चाहिए, उनका मतलब सेफ्टी मेजर्स जो है एंबुलेंस के अच्छे होने चाहिए, क्योंकि चल रहे हैं हाईवे पे कुछ हो गया तो इन सब नियमों को ताक पे रख दिया, बोला इससे कोई मतलब नहीं है, हमको ऑक्सीजन नहीं चाहिए, हमको सेफ्टी वाला एंबुलेंस नहीं चाहिए, हमको कॉल सेंटर वाला नहीं चाहिए, हमको सिर्फ और सिर्फ कम दाम में जो बोलेगा उसको देना चाहिए।
हम्म। भले ही मारुति ओमनी लिया वो पंद्रह साल पुरानी दिल्ली से, डेट एक्सपायर वाली,
हाँ तो हाँ बस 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 वही चलेगा, वही चलेगा,
उसकी एंबुलेंस बना लो, उसी में ऑक्सीजन सिलेंडर लगा लो। हाँ जैसे चलती है, मैंने देखी है बहुत सारी जो पुराने ले आते हैं, जो जो आउटसाइडर हैं, जो प्राइवेट एंबुलेंस वाले, उन्होंने क्या किया है, यूपी में बहुत चलते हैं, दिल्ली में क्योंकि पंद्रह एक्सपायरी है पेट्रोल के व्हीकल की, तो दिल्ली से वो यूपी में ले आते हैं, यहाँ पे उन्हें एंबुलेंस में चलाने लगते हैं प्राइवेट में।
बस वही चलेगा। Bihar में भी।
सरकारी में तो खैर संभव नहीं है, लेकिन यहाँ पे तो कोई ऐसी शर्त ही नहीं रखी गई, तो बड़ा घोटाला हो रहा है। और देखिए आप भी अक्सर अपने, जब हम चर्चा करते हैं Bihar के, आप अक्सर कहते हो, पिछली बार भी शो हुआ था उसमें भी कहा था कि अब देखिए चुनाव का समय आ रहा है, अब तो चंदे का मामला है सारा, तो चंदे का जो फंदा है, मुझे लग रहा है कि नीतीश कुमार के गले में ये फंस गया है ये।
एग्जैक्टली। हाँ, मैं मैंने वही कहा कि पूरा अभी जो Bihar में उत्पाद चल रहा है उसके मेन मूल तत्व में अगर हम जाएंगे तो अंदर में सिर्फ पैसा है, चाहे वो बालू माफिया हो या फिर एम्बुलेंस घोटाला हो। ऐसे अभी मैं क्या बताऊं, अभी सृजन घोटाले का आपको मैं ब्रेक कर रहा हूं एक और खबर। सृजन घोटाले का जो एक आरोपी था जो कि बेऊर जेल में बंद था, वो मर गया,
अच्छा।
हो गया हार्ट अटैक, मर गया।
हम्म।
हम और आप सब जानते हैं कि कैसे मर जाते हैं लोग इस तरह के घोटालों के मुख्य आरोपी। अब जब वो मर ही गया तो उसका वो मुख्य आरोपी हो जाएगा मेन, शायद लोग बच जाएंगे।
हाँ।
इस पूरे खबर पे ये बड़ा बड़ी news बननी चाहिए थी सर। सृजन घोटाला बड़ा घोटाला है Bihar का, और नीतीश कुमार और भाजपा का शासन चल रहा था और ये तभी हुआ था। नीतीश कुमार जी पे डायरेक्टली सवाल उठे तो उन्होंने कहा इस घोटाले को तो हमने ही अपने ही राज में इस घोटाले को तो एक्सपोज किया है, तो हमारी सरकार पे ये इल्जाम क्यों लग रहा है? लेकिन कोई ये बताए कि अब तक उस पूरे घोटाले में जब आपने एक्सपोज किया तो इतने सालों में कितनों को सजा, क्या कार्रवाई आगे बढ़ा? कुछ नहीं। सिर्फ जो छोटे लेवल के कुछ कर्मचारी थे वो सस्पेंड हुए, कुछ जेल में गए, एक मर भी गया, यही चल रहा है। और इस पूरे मुद्दे पे सृजन घोटाले के आरोपी की हत्या हो जाती है, या हत्या तो कहना ठीक नहीं है क्योंकि अखबारों में जो छपा है वही बोलेंगे, आजकल Bihar पुलिस कुछ कुछ से कुछ जोड़ लेती है। तो सृजन घोटाले की, हाँ, सृजन घोटाले के आरोपी की जो है वो मृत्यु हो गई है आकस्मिक रूप से जो है, हाँ सन, हाँ वो मृत्यु मृत्यु हो गई।
लगा इसी बात पे एनएसए लगा दी। <laughs> हाँ, संदिग्ध मृत्यु हम कह सकते हैं अगर पत्रकारिता की भाषा में कहें।
अब मृत्यु हो गई, उसमें किसी का कोई रोल नहीं है भाई।
तो खबर भी नहीं चली।
अच्छा अब एक एक और मुद्दे पे ज़रूर चर्चा करूँगा। ये जीतन राम मांझी कोई केस वेस करने जा रहे हैं नीतीश कुमार पे मानहानि का? इनकी क्या मानहानि हो गई? <laughs> इन्हें क्या हुआ?
अब देखिए अब अब देखिए फिलहाल तो उन्होंने एनडीए को कल ऑफिशियली ज्वाइन कर लिया है, सारी बातें हो गई है अब तो अब इस प्रकार के स्टेटमेंट आएंगे, पर किस मामले को लेकर के मानहानि करेंगे ये तो जीतन राम मांझी बता सकते हैं।
हम्म।
उन्होंने ये बात तो डिस्क्लोज किया नहीं है कि वो किस मामले को लेकर के, उन्होंने यही कहा, उन्होंने यही कहा कि नहीं, उन्होंने कहा कि आपको बुलाए थे तीस मिनट की मीटिंग में, पच्चीस मिनट तक हमसे जोर देते रहे नीतीश कुमार कि पार्टी को मर्ज कर लो हमारे पार्टी में, हमारे पार्टी में मर्ज कर लो।
अच्छा, इस बारे में कोई डिटेल नहीं दी है उन्होंने कि क्या है मानहानि कहीं?
अब जा रहे होंगे उसी मामले पे, किसी मामले पे।
ऐसा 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 ना हो कहीं जीतन राम मांझी केस लिखवाने पहुंच जाएं S C S T act, act में नीतीश कुमार के खिलाफ कि मुझे अकेले में बुलाया, जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल किया, अब लिखो रिपोर्ट मेरी।
<laughs> अरे अगर ये हो जाएगा ना, अच्छा अगर कल्पना करते हैं कि अगर इस प्रकार का कोई एक्ट लगा दिया जाए तब तो देश में पहली बार कोहराम बचेगा कि किसी नेता ने।
<laughs> नहीं, मैं कह रहा हूँ कि एक्ट, एक्ट नहीं लगेगा, लेकिन अगर वो चिट्ठी लेके पहुंच जाए, एप्लीकेशन लेके, तो कोई भी पहुंच सकता है भाई। वो तो पुलिस पे डिपेंड करता है कि वो जांच दर्ज करती है कि नहीं।
हाँ
अगर वो ऐसा मामला लेके पहुंच जाते तो कुमार की अलग फजीहत हो जाएगी।
करना पड़ेगा भाई, क्यों नहीं करेंगे आप?
जीतन राम मांझी को टाल भी नहीं सकते आप।
नहीं करना पड़ेगा, क्यों नहीं करेंगे आप?
हाँ भाई, एक इतने चर्चित नेता को आप टाल भी नहीं सकते कि उनकी शिकायत आप एंटरटेन भी नहीं कर रहे हो, तो ये भी मुसीबत खड़ी हो जाएगी।
एंटरटेन कैसे नहीं करेंगे? <laughs> ये अलग ही कंट्रोवर्सी।
तो वैसे जीतन, जीतन राम मांझी की वैसे BJP से अभी क्या डील हुई है, क्या खबरें हैं इसमें, क्या फाइनल हुआ है?
खबरें वही है जो हम, खबरें वही है सर जो हमने लास्ट एपिसोड में बात की थी कि एक लोकसभा की सीट, अभी राज्यसभा वाला रूमर जो उड़ रहा है उसकी ये नहीं है, राज्यसभा का कोई ऐसा डील सामने नहीं आया है जो हमारे सोर्सेज के अनुसार।
राज्यसभा जीतन राम मांझी को या बेटे को, किसकी किसकी चर्चा है, क्या चर्चा चल रही है?
राज्यपाल की जो मैं बात कर रहा हूं, राज्यपाल वाला कोई चर्चा नहीं है।
अच्छा, राज्य राज्यपाल।
लोकसभा की सीट चाहे राज्यसभा या लोकसभा के थ्रू दिया जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
BJP डिटरमाइन है सर, तीस से नीचे सीट नहीं लड़ेगी। अभी जो है मुकेश सहनी ने दो दिन पहले BJP को लिटरली हड़काया है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक पार्टी को ज्यादा और एक पार्टी को बिल्कुल नहीं।
हम्म
BJP ने कहा कि जाओगे तो जाओगे कहाँ, आराम से रहो, एंजॉय करो, सिक्योरिटी कहाँ उड़ रहे हो, तुमको वहां मिलने भी नहीं वाला टिकट।
हम्म।
तो ये तमाम चीजें चल रही है Bihar में। लेकिन अभी तो सारा
मुकेश सहनी क्या मांग रहे? मुकेश सहनी की क्या डिमांड है?
दो सीट सर, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है ना, वो मुजफ्फरपुर की लोकसभा सीट चाहते हैं
हम्म क्यों वहां की क्यों चाहते?
और वहां वहां पे सहनी की अच्छी खासी तादाद है और वहां पे जो BJP से सांसद है वो भी सहनी ही है।
अच्छा।
तो ये है कि इस वक्त BJP मुजफ्फरपुर का लोकसभा सीट छोड़ेगी, ये मुझे थोड़ा डाउट लग रहा है सर, क्योंकि है ना कि
हम्म। वैसे आपने कहा कि तीस सीट लड़ना चाहती है BJP, तो बाकी वो दस बारह सीट कौन सी है जो नहीं लड़ना चाहेगी? वो कौन सी सीट है वे ज्यादातर, उनमें से कौन कौन सी है?
बहुत सारे, अब देखिए, अब कुछ कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा BJP को अच्छे सीटों पे भी, जैसे वैशाली, हाजीपुर, लोज,
अच्छा, ये तीस से कम पे लड़ लेगी मतलब, या तीस पे ही रहेगी?
हो सकता नहीं, हो सकता अट्ठाईस भी लड़ ले, कोई मतलब ये नहीं है, लेकिन उससे नीचे नहीं जाएगी सर।
अच्छा अच्छा अच्छा।
दस से बारह सीट देगी, उसमें सीमांचल के कुछ सीट हो जाएंगे।
हम्म।
आ, आ, दूसरा जो इनको दे देगी, जमुई दे देगी, हाजीपुर दे देगी। इस बार तो मैंने कहा, हाँ, कमाल की बात है कि इस बार वैशाली सीट भी जो है वही, फिर दूसरा वो नवादा जो सूरजभान सिंह के बेटे चंद्रभान जी की है, तो वो नवादा वाली सीट रह जाएगी उनके पास।
वो तो उनकी सीट, वो तो उनकी सीट है BJP की। हम्म। हम्म। हम्म।
लोजपा अभी तो अब वो पशुपति पारस नाथ, नाथ वाले ग्रुप में है। फिर एक सीट हो सकता है शिवहर वाली BJP दे दे इनको, लोजपा को या किसी को। लोजपा दो हो गई है ना, तो दोनों लोजपा में से किसी एक को वो सीट भी दी जा सकती है। ऐसी कई सीटें हैं, जैसे कि फिर
नवा- नवादा में तो, नवादा में तो शायद गिरिराज सिंह का चल रहा था नाम। गिरिराज सिंह पहले कहाँ से लड़े थे?
नहीं नहीं, एक बार नवादा बेगूसराय से वो जीते हुए, नवादा से भी पहले जीत चुके हैं, लेकिन अब तो वो सूरज भान सिंह की सीट अब मानी जाएगी ना, उनका भले भाई जीतता है, लेकिन वो सीट तो परंपरागत रूप से अब देखिए वहां परंपरागत रूप से भूमिहार की सीट है, इसको हम ऐसे समझ लेते हैं।
बेगूसराय से पहले। हाँ, नवादा जी। हम्म। हम्म।
और सूरज भान सिंह या उनके भाई एक बड़े नाम है बिहार के, और कास्ट फैक्टर इंपॉर्टेंट है, तो ये देखना होगा कि वो सीट भी बड़ा मुश्किल है, पेच थोड़ा सा फंसा हुआ है गिरिराज सिंह के लिए कि वो सीट कैसे उनको शिफ्ट किया जाएगा, क्या कॉम्बिनेशन बैठेंगे, वो देखना होगा।
हम्म।
और अब ऑलमोस्ट फाइनल है कि ऋतुराज सिंह जो है वो पटना साहिब से लड़ेंगे, ये ऑलमोस्ट फाइनल ऐसा लग रहा है। तो ये सारी चीजें जी।
चलिए देखते हैं क्या होता है इस घोटाले पे, जो अपडेट्स हैं वो आप उस पर नजर बनाए रखिए। अब मुझे लगता है कि हमारी अगली जो चर्चा होगी वो तेईस तारीख का जो मजमा लगने वाला है उसके दे-, उस, उस दिन शाम को होगी या फिर चौबीस को करेंगे, उस पर देखते हैं उस पर क्या फीडबैक आता है।
जी हाँ, कोशिश करेंगे रात तक करने का, क्योंकि अपडेटेड रहेगा थोड़ा सा, तो चीजें याद भी रहता है बहुत सारी चीजें।
हाँ,
ठीक है, हम लोग उसी दिन अब करेंगे।
चलिए, हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद।
जय श्री राम।
जय श्री राम।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।